दोस्तों इस वीडियो को अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूं जैसे कि आपके भी चैनल में कुछ इस तरह का एरर दिखने को मिल रहा है जैसे कि आप यहां देख सकते हैं जैसे आप दूसरे email id को login करने की कोशिज करें या email id चेंज करने की कोशिज करें तो आपके सामन सबस्क्राइब जरू करें तो चली दोस्तों वीडियो को सबसे पहला मैं अपना YouTube आप्लिकेशन ओपन कर लेता हूं सबसे पहल्क मैं आपको उससमयस्य को बताता हूं आपको को समस्या क्या हूं देखने को मिल रहा है उसके बाद मैं आपका इसका सोलूशन बताँ गाँ आप इसे कैसे ठीक कर पाएंगे तो जैसी कि मा लीजे आपको email id मैं आपको समस्या मिल रहा है या email id किसी और फोन में भी लोगिन था और किसी और फोन वाला बंदा कोई भी आपका दोस्त हो या कोई दूसरे फोन में आप एक email लोगिन किया होते हैं तो कोई दोस्तों आपका email id का पासवर्ट चेंज कर दिया है इसी को जासे आपको एक्शन कर दोस्तों आपका जो email id का पासवर्ट चेंज कर दिया है तो अभी आपको एरर मिल रहे हैं तो मैं एकाउंट पर किलिक करता हूं अपना स्वीच एकाउंट पर किलिक करके उस email id को मैं यहां से लॉगिन करने की कोशिच करा हूं आप यहां देख सकते हैं बहुत सार मेरे मिल रहे हैं तो आपको इस पर किली करना हूँ जैसे इस पर किली करते हैं उसके बाद पसको डालने के बाद नेक्सट के करेंगे तो आपका समझ ठीक हो जाए पासओर यांद नहीं है पासओ डाल रहे है तो बताया जारा है कि आपका ऑफ पासओर कुछ दिर पहले चेंज कर दिया है किसी ने तापको फोर्गेट पासओर पर किलिक करके यहांसे आपने बना सकते जो भी अपना पासओर बना चाहते हैं किसी भी अक नंबर को ती जाए एक क्लिक करेंगे उसके बाद आपके प्रॉट बनाने का उप्छन आ जाए गया जो कि मैं अपना email ID का password मुझे याद है तो मैं आज से email ID का password डाल ले था हूं उसके बाद देख सकेंगे कि successfully मैं email ID में login हो जाएगा मेरा email ID सही हो जाएगा तो आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं मैं अपना नहीं जा रहा है आप मोबाइल किसी और के पास है आप notification पर किलिक नहीं कर सकते हैं तो आपको try अन्यदर पर किलिक करके यहां से भी कर सकते हैं लेकिन जिस phone में notification जा रहा है उस phone वाले को बोल दीजिएगा कि आपको phone में notification आएगा yes click कर देने के लिए यानि email ID आपका कहीं और भी login है इसी को जैसे आपको इस तरह का notification मांग रहा है तो जैसे आप दूसरे phone से notification को यहां किलिक करते हैं उसके बाद automatically process आगे बढ़ जाएगा जैसी के आप यहां देख सकते हैं मेरा complete हो चुका है और दुबारा से email ID login हो चुका है जो समस्या मिल रहा था उस समस्या ठीक हो